हेलो स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज हम शुरू करेंगे प्राइमरी डेटाबेस में न्यूक्लियोटाइड को, जो डीएनए और आरएनए को रिप्रेजेंट करते हैं। तीन प्रकार के ऑनलाइन डेटाबेस सर्विसेज उपलब्ध हैं, जैसे कि NCBI, EMBL और DDBJ, और इन्हें हम यूज़ कर सकते हैं। पर आज हम सीखेंगे GENBANK-NCBI को। NCBI जिसका वेबसाइट एड्रेस है www.ncbi.nlm.nih.gov। इसकी स्थापना 1988 में नेशनल लाइब्रेरी ऑफ मेडिसिन में हुई, जो कि National Institute of Health United States of America का हिस्सा है। NCBI बहुत सारे बायोलॉजिकल डेटाबेस को मेंटेन करता है। विभिन्न प्रकार के सॉफ्टवेयर्स और टूल्स इस पर उपलब्ध हैं। GENBANK-NCBI का न्यूक्लिक एसिड डेटाबेस है, जिसमें कोई भी व्यक्ति किसी भी देश से डेटा सबमिट कर सकता है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं NCBI का होम पेज। तो ये आप देख पा रहे हैं, ये है NCBI का होम पेज। हम सबसे पहले न्यूक्लियोटाइड ड्रॉप डाउन मेन्यू से सेलेक्ट कर सकते हैं और सर्च बार में हम किसी जीन का नाम या फिर एक्सेशन नंबर टाइप कर सकते हैं। जैसे मैंने टाइप किया है यहाँ पर A H double zero two eight double four, जो कि एक इंसुलिन जीन है। इसको सर्च करने के बाद इसके सर्च रिजल्ट ओपन हो जाते हैं, जिसमें इस जीन की डिटेल इंफॉर्मेशन आ जाती है। अगर आप देखें, इसमें लिखा है कंप्लीट CD, इसका मतलब है इसका कंप्लीट कोडिंग सीक्वेंस प्रेजेंट है। इसका साइज लिखा है बेस पेयर, जो कि 4969 है। इसके लोकस और एक्सेशन नंबर के बारे में जानकारी है, जिसे हम यूज़ कर सकते हैं सर्च करने में। इसकी डेफिनेशन लिखी है, यह एक लीनियर फॉर्म में है। इसका सोर्स लिखा है, ये कहाँ से लिया गया है। इसका, इसके रेफरेंस के बारे में इंफॉर्मेशन है, और अगर ये वर्क पब्लिश है तो इसका जनरल नेम, टाइटल, ऑथर्स की भी इंफॉर्मेशन है। इसके डिफरेंट फीचर्स के बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है। तो इस प्रकार हम किसी nucleotide sequence को GENBANK-NCBI से रिट्रीव कर सकते हैं। आज का सेशन यही समाप्त होता है। मुझे आशा है यह सेशन आपके लिए ज्ञानवर्धक होगा। मैं इस Bioinformatics सीरीज़ को पूर्ण सहयोग देने के लिए अर्चना मैम का आभार प्रकट करता हूँ। आप सभी का भी शुक्रिया। धन्यवाद।